अब चलते हैं Numerical नंबर 5 की तरफ, जिसमें हमारे पास एक सर्टन कंडीशन गिवन है। उस सर्टन कंडीशन को देखते हुए, पढ़ते हुए स्टूडेंट्स, हम लोगों ने वेलोसिटी और एक्सेलरेशन को डिस्क्राइब करना है। An amoeba of mass 1.0 multiplied by 10 raised to power minus 12 kg propels itself through water by blowing a jet of water through a tiny orifice. The amoeba ejects water with a speed of 1.0 multiplied by 10 raised to power minus 4 meter per second and at a rate of 1.0 multiplied by 10 raised to power minus 13 kilogram per second. Assume that the water is being continuously replenished so that the mass of the amoeba remains the constant. यहाँ पर कंडीशन कुछ इस तरह है कि एक अमीबा स्टूडेंट्स, वो उसका मैस गिवन है, वो वाटर को प्रोपेल करता है by blowing a jet of water through a tiny orifice. अब यहाँ पर जो अमीबा वाटर को एजेक्ट करता है स्टूडेंट्स, उसकी स्पीड भी गिवन है हमारे पास, और किस रेट के ऊपर वो वाटर को ब्लो करता है वो भी हमारे पास गिवन है। यहाँ पर हम लोगों ने एज्यूम ये करना है कि जो वाटर है स्टूडेंट्स वो कॉन्टीन्यूसली रिप्लेनिश्ड हो रहा है, इजेक्ट हो रहा है। इसकी वजह से क्या होता है कि जो मैस ऑफ अमीबा है स्टूडेंट्स यहाँ पर इस कंडीशन में कांस्टेंट ही रहता है। अब कंडीशंस क्या है हमारे पास? A, if there were no force on amoeba other than the reaction force caused by the emerging jet, what would be the acceleration of the amoeba? यहाँ पर हम लोगों ने अमीबा की एक्सेलरेशन फाइंड करनी है under the influence of reaction force. Part B में हमारे पास है if amoeba moves with constant velocity through the water, कौन सी फोर्स उसके ऊपर सराउंडिंग वाटर के अंदर जो जेट के ऊपर एक्सप्लोसिवली इमिट हो रही है स्टूडेंट्स, वो हम लोगों ने फाइंड करनी है। बढ़ते हैं सोल्यूशन की तरफ। सबसे पहले हमें जो नॉन वैल्यूज़ है, गिवन वैल्यूज़ है, उनको लिखना है। गिवन वैल्यूज़ है हमारे पास mass of amoeba m is equal to 1.0 multiply by ten raised power minus twelve K G. उसके बाद speed of the ejected water, जो वाटर एजेक्ट हो रहा है उसकी जो हमारे पास स्पीड है वो कितनी है, v is equal to 1.0 multiply by ten raised power minus four metre per second. उसके बाद mass per second of the ejected water, कि कितना मैस पर सेकेंड एजेक्ट हो रहा है स्टूडेंट्स, उसको लिखेंगे। वो है हमारे पास मैस पर यूनिट टाइम के अकॉर्डिंगली केजीज पर सेकेंड के अंदर कितनी वैल्यू है उसकी स्टूडेंट्स, 1.0 मल्टीप्लाई बाय ten raised power minus thirteen kilogram per second. ये हमारे पास है नॉन वैल्यूज़। अब हम लोगों ने जो वैल्यूज़ फाइंड करनी है, जो अननाउन है स्टूडेंट्स, उनको देखते हैं। अननाउन वैल्यूज़ हैं हमारे पास acceleration of amoeba A and force of water on amoeba F, ये हम लोगों ने फाइंड करना है। फार्मूला जो हम लोग इसमें यूज़ करेंगे स्टूडेंट्स वो है हमारे पास F is equal to M over T multiply by V. ये है हमारे पास मोमेंटम का फार्मूला जिसका रिलेशन है फोर्स के साथ। यहाँ पर सिंपल हम लोग वैल्यूज़ को पुट करते हैं। वैल्यूज़ को पुट करने के बाद क्या होगा हमारे पास, F is equal to one point zero multiply by ten raised power minus thirteen multiply by one point zero multiply by ten raised power minus four. Values को पुट किया, मास ओवर टाइम की वैल्यू को भी और वेलोसिटी v की वैल्यू को भी। F will be equal to then one point zero multiply by ten raised power minus seventeen newton. Force of the surrounding water on amoeba, ये हमारे पास ए पार्ट में रिक्वायर्ड था। ये वाली फोर्स जो है वो स्टूडेंट्स सराउंडिंग वाटर की तरफ से अमीबा के ऊपर लग रही है। इसके बाद हम लोग फाइंड करेंगे बी पार्ट में एक्सेलरेशन को। एक्सेलरेशन को फाइंड करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे Newton second law. Newton second law क्या है हमारे पास, F is equal to M A, A is equal to F over M. Acceleration को फाइंड करने के लिए सिंपल हम लोग वैल्यूज़ को पुट करते हैं। फोर्स की वैल्यू हमारे पास 1.0 मल्टीप्लाई बाय टेन रेज़्ड पावर माइनस सेवनटीन न्यूटन डिवाइडेड बाय हमारे पास जो मैस है स्टूडेंट्स अमीबा का वो है 1.0 मल्टीप्लाई बाय टेन रेज़्ड पावर माइनस ट्वेल्व। So after calculation A will be equal to 1.0 multiply by ten raised power minus five metre per second square. So students इस क्वेश्चन के अंदर स्टेटमेंट के अकॉर्डिंगली हम लोगों ने फोर्स को भी फाइंड किया और उसके अलावा हम लोगों ने एक्सेलरेशन जो हमें रिक्वायर्ड थी उसको भी फाइंड किया। Thank you.